नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने छुई मुई का पौधा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये छुई मुई का जड़ है। और ये देखिए दोस्तों, छुई मुई के पत्ते हैं। दोस्तों, ये इसे लजालू भी कहते हैं, शर्मीली घास भी कहते हैं। दोस्तों, इसको सबसे बड़ा पहचान ये होता है, इसको अगर हाथ लगाया तो ये सु सुकुड़ जाता है, मुरझा जाता है, शर्मा कर अपने आप को लपेट कर सो जाता है। तो दोस्तों, मैंने इस पौधे को बहुत जोर लगाकर उखाड़ा, इसलिए ये सब के सब पत्ते मुरझा कर सो गए। तो दोस्तों, इसका ये लाजवंती भी कहते हैं। तो दोस्तों, ये लाजों से भरा हुआ लजारू बहुत ही काम का आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है दोस्तों। तो इसके फ़ायदे के बारे में आपको बताता हूँ, ध्यानपूर्वक आप सुनिए। दोस्तों, सबसे पहला फ़ायदा तो इसका ये है कि अगर किसी भी तरीके की सूखी खांसी होता हो, खांसी ठीक ना होता हो, तो दोस्तों चिंता मत करिए, बस इसके जड़ को तोड़कर किसी धागे में बांधकर गले में बांध दीजिए, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा जड़ से। लेकिन हाँ दोस्तों, इसके जड़ को ललरी के बीच में बांधना है। ललरी किसको कहते हैं? गले के बीच में जो हड्डी होता है ना, गले बीच गला में रस्सी धागे से बांधना है इसके जड़। तो दोस्तों खांसी ये देखिए, खांसी बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। जहाँ हज़ारों रुपये आपको बर्बाद होने वाला हो, एक पैसा बर्बाद नहीं होगा। आपका यह शर्मीली घास का जड़ जो है खांसी बिल्कुल जड़ से ठीक कर देगा। दोस्तों फ़ायदे तो इसके और भी हैं, अगर आप और फ़ायदा उठाना चाहते हो तो ये लजालू के पत्ते जो है लेकर इसे पीस कर पेस्ट बनाकर चेहरे पर लेप कीजिए, चेहरे के अंदर दाग धब्बा कील मुहासे बिल्कुल ठीक कर देता है, क्योंकि ये खुद ही सुंदरता का रानी है, इसका नाम लजालू है। दोस्तों ताप तिजारी वाले भी इसके इसके जड़ का ताबीज बनाकर पहन सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इसमें लाजवंती का बीज भी होता है। इसमें बीज तो है नहीं, दिखा नहीं सकता, बीज काले काले होते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो दिख रहा है काला काला गोल गोल, ये फूल था, फूल सूख गया, इसी के अंदर छोटे छोटे बीज निकलते हैं। लेकिन दोस्तों इस बीज को प्राप्त यहाँ से प्राप्त करने से अच्छा है किसी स्टोर से आप आयुर्वेदिक दवा दुकान से खरीद लीजिए और लाजवंती के बीज को सुबह शाम एक एक चम्मच खजूर के अंदर भर के खाइए। खजूर छुहारा छुहारा लाइए, उस छुहारे के अंदर के बीज को निकाल कर फेंक दीजिए, उस बीज के अंदर आप लाजवंती भर दीजिए। भरने के बाद में उससे धीरे धीरे चबा जाइए दोस्तों। एक महीना खा लीजिए तो किसी भी तरीके का शरीर कमजोरी होगा, धात हो, लिकोरिया हो, पर्दा हो या मर्दाना कमजोरी हो, किसी भी तरीके की कमजोरी हो, खून खराब हो, खून में किसी तरीके का जहरीला पदार्थ आ गया हो जिसकी वजह से फोड़ी फुंसी होने लगे हो, तो दोस्तों सभी चीज़ में ये फ़ायदेमंद साबित होता है यह लाजवंती। आप बस इसका इस्तेमाल करके देखिए, फ़ायदे आपको खुद ब खुद मालूम पड़ जाएगा, मुझे ज़्यादा बताना भी नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों यह तो अभी लास्ट समय आ गया है, इसमें बीज तो है नहीं, नहीं तो मैं आपको बीज भी दिखा देता। या बारिश के मौसम में हरे भरे पौधे रहते हैं और आजकल के मौसम में यह कुछ कुछ सूख जाते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैं मैंने आपको बताया इसके जड़ का ही फ़ायदा आप उठाइए।
और इसके बीजों का फ़ायदा उठाइए। दोस्तों, जड़ तो आपको दुकान में, स्टोर में नहीं मिलेंगे, बीज आपको स्टोर में मिल सकते हैं। स्टोर से खरीद कर बीज खाइए और अगर ऐसा जड़ मिलता है तो आप उसे गले में बाँध लीजिए, हर तरह की बीमारी को दूर करता है। दोस्तों, यहाँ तक कि सांप बिच्छी भी नहीं काट सकता अगर इसके जड़ को आप हाथ में लिए हो तो। इतना तेज पावरफुल ये जड़ी है, लाजवंती भी। तो दोस्तों, मैं अपना महत्वपूर्ण जानकारी यहीं समाप्त करता हूँ। अगर मेरी जानकारी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों।